नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Suru Shiksha पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए, organic chemistry के अपन जो क्लास है उसको आगे की तरफ बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर देखो, आपने मैंने आपको पिछली क्लास में कई क्वेश्चन करवाए थे। तो अगर आपको कोई मॉलिक्यूलर वेट दे दे और उसके पॉसिबल आपको स्ट्रक्चरल आइसोमर पूछे तो इस प्रकार से आपको सोल्व करना है। ये डबल बॉन्ड इक्वेशन है, इसका फॉर्मूला है C minus H by two plus N by two plus one. इसमें क्या है, ये नंबर ऑफ कार्बन एटम है। आपको जितना मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दिया हुआ है उसमें कार्बन एटम की संख्या देख लो। यहाँ पर नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम वो काउंट कर लो और नंबर ऑफ नाइट्रोजन एटम को आप काउंट कर लो। इस फॉर्मूले में रखो और फॉर्मूले में रखकर जो है आप जो भी वैल्यू आए उसके आधार पर आपको आइसोमर बनाने हैं। जैसे मान लो कि डी बी ई की वैल्यू अगर एक आती है इसको सोल्व करने पे, तो इसका मतलब आपको समझना है कि वन डबल बॉन्ड रखते हुए आपको सभी पॉसिबल आइसोमर बनाने हैं, ठीक है। और डीबी के एक का वैल्यू का मतलब भी आप ये भी समझ सकते हो कि एक रिंग में सभी, एक रिंग बनाते हुए आप सभी आइसोमर बना सकते हो। ऐसे ही डीबी का वैल्यू अगर डी बी ई की वैल्यू अगर दो आ जाए तो आपको दो double bond, two double bond रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, या टू रिंग रखते हुए आपको सारे आइसोमर रख बनाने हैं, या वन रिंग, वन रिंग और वन आपको double bond, one double bond को रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, और दो डबल बॉन्ड आ जाए तो आप ये समझना कि एक ट्रिपल बॉन्ड को रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं। ऐसे ही तीन के लिए दो आया है तो दो डबल बॉन्ड रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, या एक ट्रिपल बॉन्ड रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, या टू रिंग के अंदर जितने पॉसिबल आइसोमर है वो बनाने हैं, या एक रिंग और एक डबल बॉन्ड को रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, ठीक है। डीबीए निकाल लो, जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, इस तरह से आपको रखते हुए आपको टोटल पॉसिबल स्ट्रक्चर आइसोमर आप बना सकते हो। आप एग्जाम्पल लेते हैं, उससे आपको समझ में आएगा। पहला एग्जाम्पल है, देखो ये C three H six, how many structural isomer possible. तो देखिए आप इसको सोल्व करने का सबसे बढ़िया तरीका, सबसे पहले आपको डी बी ई निकालना है। फॉर्मूला क्या है, C minus H by two plus N by two plus one. Carbon की संख्या कितनी है साहब, तीन। हाइड्रोजन एटम कितने, छः by two plus nitrogen zero by two plus one. इसको सोल्व करोगे तीन, ये इससे खत्म हो जाएगा, वैल्यू आएगी एक। एक का मतलब मैंने आपको बताया था, या तो वन डबल बॉन्ड को रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, या वन रिंग को रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं। तो पहला मैं सोल्व करता हूं वन डबल बॉन्ड को लेते हुए, वन डबल बॉन्ड को लेते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं।
ठीक है, बनाते हैं पहला आइसोमर। कितने कार्बन हैं? तीनों को सीरीज में रख दो, एक डबल बॉन्ड लगाना है यहाँ लगा दिया, और कहीं डबल बॉन्ड लगा सकते हो, अगर यहाँ पर लगाओगे तो सेम वही कंपाउंड हो जाएगा, तो इससे एक ही आइसोमर पॉसिबल है। दूसरा आपका टू रिंग, मतलब वन रिंग, आपको एक रिंग रखना है और आपको जो है आइसोमर बनाने हैं। तो आपको पता है कार्बन की रिंग बनाने के लिए मिनिमम आपको कितने कार्बन चाहिए, तो तीन। तो इस प्रकार से व्यवस्थित करके आपने एक आइसोमर ये बना लिया। इसके अलावा कोई और आइसोमर इसमें पॉसिबल नहीं है रिंग में। तो टोटल आइसोमर कितने हो गए? वन और वन, ये टोटल आइसोमर स्ट्रक्चरल आइसोमर कितने हो गए? दो। ठीक है, ऐसे आप सोल्व कर सकते हो। बार बार हाथ से प्रैक्टिस करोगे एकदम आप मास्टर हो जाओगे। शुरुआत में आपको लग सकता है कि ये बोरिंग वाला पार्ट लग सकता है, लेकिन हाथ से करोगे तो इजी हो जाएगा। अगला अपने को इस मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के लिए करना है, तो वही तरीका है। पहले डीबीई निकालो। डीबीई के लिए आपको carbon minus H by two plus N by two plus one. Carbon कितने साहब? चार हैं। हाइड्रोजन आठ बट्टे दो plus zero by two plus one, ये इससे कट जाएगा, टोटल आएगा एक। एक का मतलब वही है वन डबल बॉन्ड को रखते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं, या आपको एक रिंग को रख बनाते हुए आपको सारे आइसोमर बनाने हैं। देखो बनाते जाता हूँ। पहला वन डबल बॉन्ड से एक डबल बॉन्ड रखते हुए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या, सी फोर एस टेन है। ठीक है, देखो पहला तरीका तो ये है कि आप इसके अंदर जो है क्या कर दो, सभी कार्बन को सीरीज में रख दो चारों को। ठीक है, एक डबल बॉन्ड यहाँ लगा दिया तो एक तो ये बन गया, दूसरा डबल बॉन्ड आप यहाँ लगा दो, ये आपका वन टू, ये लो, ये चार हो गए, ये आपका दूसरा हो गया। तीसरा तरीका अपन देखते हैं पॉसिबल है क्या ऐसे, तो ये भी पॉसिबल है, तो ये तीन हो गए। सिर्फ आपने क्या करना है, एक डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज करते हुए आपको पोजीशन चेंज करनी है, कभी कार्बन की श्रृंखला को चेंज करने करके आपको सभी संभावित आइसोमर बनाने हैं, तो इसमें तीन बनेंगे, तीन से ज़्यादा नहीं बनेंगे, आप बना के देख लेना, तीन से ज़्यादा नहीं बनेंगे। ठीक है, आगे देखो वन रिंग, वन रिंग के आधार पर भी आपको आइसोमर बनाना है, तो कितने कार्बन हैं, चार हैं, तो एक रिंग तो आप चार कार्बन की बना दो। ठीक है, एक आइसोमर ये हो गया। अब चार की है तो तीन की रिंग आप बना सकते हो, और एक यहाँ पर कार्बन लगा दो, ये दूसरी रिंग हो गई। और कोई पॉसिबिलिटी है क्या? बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है। तो तीन तो ये हो गए, दो ये हो गए, टोटल आपके कितने आ गए, पाँच। हाथ से बनाइए, प्रैक्टिस हो जाएगी, हाथ से बनाओगे प्रैक्टिस हो जाएगी। आगे write the all structural isomers of, of ये क्वेश्चन जो है सी फोर का है, ये क्वेश्चन मैं बना देता हूँ सी थ्री एस सिक्स, चलो इसके बना दो, ठीक है, ये लिखा नहीं गया, अब बना देते हैं इसे। तो इसका सबसे पहले डी बी ई निकालो, carbon minus H by two plus N by two plus one. Carbon कितने हैं साहब? तीन, हाइड्रोजन कितने? छः by two, nitrogen zero by two plus one, ये इससे कट गया, टोटल आया एक। एक का मतलब या तो एक डबल बॉन्ड रखो या एक का मतलब कोई एक रिंग के माध्यम से आपको आइसोमर बनाने हैं। तो देखो सबसे पहला मैं बनाता हूँ डबल बॉन्ड वाला। डबल बॉन्ड रखते हुए आप आइसोमर कैसे बनाते हो, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये दिया हुआ है। तो सबसे पहला तरीका है तीन कार्बन को आप जो है सीरीज के अंदर रख दो, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दो। और कोई पॉसिबिलिटी है क्या? बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है। यहाँ पर भी कार्बन लगाओगे तो सेम वही होगा। अब रिंग वाले में आ जाओ, रिंग के अंदर तीन कार्बन की यही रिंग बन सकती है, तीन कार्बन की यही रिंग बन सकती है। तो एक और दो, टोटल कंपाउंड कितने हो गए? दो। ठीक है, डीबीए का ये फायदा है। आप मैथ की तरह जो है इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो, आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, एक आता है आपका सी फाइव एस टेन, तो इसको सोल्व करो। तो इसका भी आप सबसे पहले डी बी ई निकालो, C minus H by two plus N by two plus one, carbon कितने? पाँच, hydrogen two plus zero by two plus one, ये इससे कैंसिल आ गया एक, एक का मतलब एक डबल बॉन्ड, एक डबल बॉन्ड को रखते हुए आपको सारे कंपाउंड बनाने, एक रिंग को रखते हुए आपको सारे कंपाउंड बनाने। तो देखिए आप सबसे पहले एक डबल बॉन्ड को रखते हुए अपन बनाते हैं, पहले ऊपर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिख लो सी फाइव एच टेन, फिर डबल बॉन्ड रखते हुए आपको बनाने हैं डबल बॉन्ड। तो देखो एक तरीका तो है सबको सीरीज में लगा दो साहब, वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दिया। दूसरे के अंदर डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज कर दी मैंने, ये लो ये लो, ठीक है। फिर पोजीशन यहाँ पर चेंज करोगे तो सेम यही हो जाएगा, यहाँ करोगे तो ये हो जाएगा, इस तरह से। तो यही दो पॉसिबल है। और कोई तरीका देखो, वन टू थ्री ये लो, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दो, वन टू थ्री फोर फाइव। अगला तरीका देखो, इस डबल बॉन्ड को यहाँ पर ले आओ, ये लो। पांचवा तरीका एक और है, इस डबल बॉन्ड को यहाँ ले आओ, से डबल बॉन्ड सी सी, ये लो साहब।
ये वन टू थ्री फोर फाइव, ये ये हटा दो, ये लो। इससे ज़्यादा पॉसिबिलिटी बिल्कुल नहीं होगी, पाँच से ज़्यादा नहीं होगी। आप घर पे आराम से बैठे बैठे कितना भी निकाल। अब रिंग वाला देख लो, रिंग, ठीक है, तो पहले तो पाँच कार्बन की रिंग बना दो। किसकी, कितने की, पाँच कार्बन की। तो एक रिंग तो ये हो जाएगी, एक तो ये हो गया आपका। अब पाँच की बनी है, वहाँ चार की भी बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है साहब। ये चार की लो, ये लो, यहाँ कार्बन लगा दो या सी एच थ्री लगा दो। दूसरा आपका ये हो गया। तीसरा, जहाँ तीन की भी बन सकती है तो एक सी एच थ्री यहाँ लगा दो, एक सी एच थ्री यहाँ लगा दो, ये आपका तीसरा हो गया, ठीक है। फिर इसकी पोजीशन यहाँ चेंज करोगे तो भी वो सेम ही हो जाएगा। एक पॉसिबिलिटी और है, दोनों सब्सटीट्यूट को एक ही कार्बन पे लगा दो, वैलेंसी चेक करके देखना सही आएगा। तो ये चार प्रकार के आ गए। टोटल कितने हो गए, पाँच। कितने हो गए, एक पॉसिबिलिटी ये है, टू थ्री फोर, फोर और फाइव टोटल हो गए नाइन, टोटल हो गए नाइन। कोई कमी रह गई क्या इसमें? ऐसे बना दिया आपने, दूसरा ऐसे बना दिया, फिर इसमें दोनों को पास में रख दिया, अलग अलग रख दिया, और कोई पॉसिबिलिटी है तो इसके अंदर और कोई पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही है, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही है। एक पॉसिबिलिटी और है, एक पॉसिबिलिटी और है। देखो ये दोनों कार्बन की जगह आप इथाइल ग्रुप लगा दो, एक तो यहाँ सी एस टू और एक यहाँ पर सी एस थ्री, तो टोटल पाँच ये, पाँच ये, टोटल हो गए दस। इससे ज़्यादा पॉसिबिलिटी नहीं होगी। तो इस क्वेश्चन को आप डी बी ई फॉर्मूले के द्वारा सोल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखो, अब की बार है सी थ्री एस सिक्स ओ, तो फॉर्मूला यहां लिखो C three S six O, D B E निकालो, कार्बन माइनस हाइड्रोजन बट्टे दो, नाइट्रोजन बट्टे दो प्लस वन, कार्बन की संख्या तीन, hydrogen six by two plus nitrogen zero by two plus one, ये इससे कैंसिल आया आपका वन। वन का मतलब होता है एक बार डबल बॉन्ड लगाना है, एक डबल बॉन्ड वाला बनाना है या एक रिंग वाला बनाना है। ये लो साहब, तो सबसे पहले सोल्व करते हैं, सबसे पहले सोल्व करते हैं। पहले तो फॉर्मूला लिखो सी थ्री एच सिक्स ओ, तो अब की बार ऑक्सीजन भी आपको जोड़ना है। तो सिंगल ऑक्सीजन कौन कौन से ग्रुप में पाई जाती है? एक तो अल्कोहल में पाई जाती है, तो अल्कोहल के अपन सभी पॉसिबल डबल बॉन्ड वाले करेंगे। एक आपकी ईथर में अल्कोहल, एल्डिहाइड के अंदर भी सिंगल ऑक्सीजन होती है, तो एल्डिहाइड के डबल बॉन्ड के सभी पॉसिबल अपन करेंगे। एक आपका ईथर के अंदर भी सिंगल होती है तो ईथर का करेंगे, कीटोन का होता है, और कोई आपका ऐसा फंक्शनल ग्रुप नहीं है जिसके अंदर सिंगल ऑक्सीजन वाला हो। तो देखो सबकी पॉसिबिलिटी देखते हैं, एल्कोहल कितने बन सकते हैं। सबसे पहला अपन एल्कोहल वाला लेते हैं। एल्कोहल कौन कौन से बनाने, एक डबल बॉन्ड लगाना है, तीन कार्बन लगाओ, एक डबल बॉन्ड यहाँ लगाओ और यहाँ पर ओ एच कर दो, पहला एल्कोहल। अब इस डबल बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर दो, ये आपका दूसरा कंपाउंड। एक देखो इसको जाके यहाँ शिफ्ट कर दो, ये आपका तीसरा। अब और कोई पॉसिबिलिटी है क्या? नहीं है साहब। यहाँ लगाओगे, यहाँ लगाओगे तो सेम वही हो जाएगा, यहाँ पर लगाओगे तो वो हो ही गया, यहाँ पर लगाओ तो ठीक है। तीन पॉसिबिलिटी है एल्कोहल की। अब आ जाओ एल्डिहाइड पे। एल्डिहाइड की कितनी पॉसिबिलिटी है? डबल बॉन्ड लगाना एल्डिहाइड के अंदर, तो आप पहले तो ये कर लो, ये लो साहब, ये एल्डिहाइड बना दिया। एल्डिहाइड ग्रुप यही तो होता है, डबल बॉन्ड भी आ गया तो एक तो ये हो गया। अब एल्डिहाइड को आप बीच में लगा नहीं सकते क्योंकि वो हो जाएगा कीटोन, यहाँ लगाओगे तो सेम वही है, तो एक ही पॉसिबिलिटी है। अब आ जाओ कीटोन की। कीटोन के अंदर भी आप डबल बॉन्ड लगाना है आपको। देखो कीटोन की एक पॉसिबिलिटी ये है, और कहाँ पर, यहाँ पर लेके गए तो फिर एल्डिहाइड हो जाएगा, इधर लेके गए तो फिर एल्डिहाइड हो जाएगा, तो आपको एक ही पॉसिबिलिटी है। ईथर का देख लो, ईथर के कितने बन सकते हैं। ईथर का देखो, एक तो डबल बॉन्ड सी ओ सी, और कोई पॉसिबिलिटी है क्या? देखते हैं, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही है। ईथर का भी एक ही बनेगा और कोई पॉसिबिलिटी संभव नहीं है, बिल्कुल नहीं है साहब, यही संभव है और कोई पॉसिबल नहीं है। अगर ऐसे भी अपन बनाते हैं तो ऑक्सीजन अगर यहाँ लगाएं तो कार्बन चार हो जाते हैं, अपने तीन, बस एक ही पॉसिबिलिटी। सिंगल रिंग वाली देख लो, एक तो ये पॉसिबिलिटी है, कार्बन, ये देखो एक पॉसिबिलिटी, तीन कार्बन है, एक रिंग बना दी, ठीक है। कार्बन कितने, वन टू थ्री, थ्री होने चाहिए, रिंग बनी हुई है, बीच में ऑक्सीजन डाल दिया। एक आप तीन कार्बन की ये बना दी और यहाँ पर सी एच ओ डाल दिया, सी एच ओ तो फिर डबल बॉन्ड नहीं होगा। एक पॉसिबिलिटी ये है, दूसरी क्या हो सकती है आपकी, एक पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है, ये, ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। कार्बन कितने, वन टू थ्री, ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। और कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है क्या?
ये पॉसिबिलिटी भी है। इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी मेरे को नहीं दिख रही, इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी मेरे को नहीं दिख रही। तो ये तीन पॉसिबिलिटी हैं। ठीक है, टोटल कितनी हो गए? तीन ये हो गए, तीन तो ये हो गए, एक ये हो गया चार, एक ये हो गया पाँच, एक ये हो गया छः, ये हो गया सात, ये हो गया आठ और ये हो गया आपका नौ। तो कितने पॉसिबल है? नाइन। कितने पॉसिबल है? नाइन। तो इस प्रकार से आप क्वेश्चन सोल्व कर सकते हो। हो सकता है आपको थोड़ा बोरिंग लगा होगा, बोरिंग लगा होगा डीबीए के द्वारा। आप बिना डीबीए के द्वारा, पहले आप बिना डीबीए के द्वारा इस मॉलिक्यूलर फॉर्मूले से आप जो है अपने हिसाब से जो है सभी पॉसिबल स्ट्रक्चरल आइसोमर निकाल के देखिए, बहुत ज़्यादा जोर आएगा, बहुत पसीना आ जाएगा आपको। ठीक है, फिर आप डीबीए का यूज करते हुए इस प्रकार से निकालिए, आपको बहुत आसान लगेगा। ठीक है, हो सकता है कि आप पहली बार देख रहे हो तो आपको थोड़ी तकलीफ हो सकती है, लेकिन बार-बार आप प्रैक्टिस करोगे तो ये सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, अभी के लिए इस क्लास में इतना ही, धन्यवाद। फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में।